Hello friend, मैं हूं आपका होस्ट दोस्त आदर्श, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ignou ने जैन 2021 के लिए re-registration पोर्टल को स्टार्ट कर दिया है। आप यहां पर re-registration के लिए अप्लाई कर सकते हैं जैन 2020 के लिए। तो इस वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो जो है बहुत नॉलेजेबल होने वाली है। और लास्ट में मैं आपको bataunga जो दिसंबर 2020 का एग्ज़ाम फॉर्म है उसको कैसे फिल करना है। उसमें बहुत सा, सारी डिफ़िकल्टी आ रही है बच्चों को फिल करने में, तो मैं उस पर भी बात करूंगा और उसमें जो डिफ़िकल्टी आ रही है मैं उसको रिजॉल्व करूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो व्यूअर हमारे चैनल पे नए हैं वहाँ पर उनको लाल कलर का एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिए। उसके बगल में बेल आइकन दिख रहा होगा, उसको भी प्रेस करके जो ऑल का ऑप्शन होता है उसको सिलेक्ट कर लीजिए, सो that ignou से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है, क्योंकि हम लोग जो है हर कमेंट का रिप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे आपको हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन जरूर मिलेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, जैसा आप लोग जानते हैं, किसी भी वेब ब्राउजर में ignou का ऑफिशियल वेबसाइट खोल लीजिएगा, ignou dot A C dot in. ये ignou के ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज है। हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आपको alert and news and announcement section में इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको ऑफिशियल पोर्टल पे जाना पड़ेगा। तो आपको जाना पड़ेगा रजिस्टर ऑनलाइन, ठीक है, और नीचे आना पड़ेगा, यहाँ पे फ्रेश एडमिशन के नीचे लिखा होगा re-registration. तो इस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप re-registration के पोर्टल पे पहुंच जाइएगा। देखिए यहाँ पे साफ लिखा है लास्ट डेट कब तक है, 15 जनवरी 2021 तक। इस डेट को हालांकि बढ़ाया जाएगा, ये बहुत बढ़ेगा। अभी तो आज से देखा जाए तो टोटल 45 डेज है, पर इसको बढ़ाया जाएगा। ऊपर आप साफ देख सकते हैं re-registration 4 जनवरी 2021 सेशन, ठीक है। तो मैं आपसे हाईली रिकमेंड करूंगा कि आज ये re-registration का पोर्टल स्टार्ट हुआ है तो आज आप फॉर्म मत फिल कीजिएगा, क्योंकि अभी ignou जो कोई भी re-registration का फॉर्म स्टार्ट करता है तो उसमें बहुत सारे मॉडिफिकेशन करता रहता है। तो अभी आप प्लीज़ अप्लाई मत कीजिए, अभी इसका बहुत दिन तक डेट जाएगा, तो अभी आप अप्लाई मत कीजिएगा। कम से कम आप दिसंबर 10 तक रुक जाइए। ignou इसमें बहुत सारे अपडेट करता है, अगर उसी के बीच में आप करते हैं तो आपको पेमेंट से रिलेटेड बहुत सारे इशू हो सकते हैं, इसलिए अभी आप मत कीजिएगा। अभी आप बस देख लीजिए कि इसमें क्या क्या है। जैसा कि जानते हैं, देखिए इसमें पहले इंस्ट्रक्शन में बताया है कि जैसा कि आप लोग पहले जानते हैं कि जुलाई 2020 में इस पोर्टल को ignou ने फिर से अपडेट किया था और एक नया पोर्टल किया था। जैसा आप जानते हैं कि जुलाई 2020 से पहले आपको सिंपली प्रोसीड टू re-registration में करना पड़ता था और फॉर्म फिल कर देते थे तो आपका re-registration हो जाता था। पर जुलाई 2020 में ignou ने ये चेंज किया कि पहले आपको इस पोर्टल पे जाके रजिस्टर करना पड़ता है अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड से, उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले इंस्ट्रक्शंस में वही बोला है। देखिए दूसरे इंस्ट्रक्शंस में बोला है कि अगर आप अपना भूल जाते हैं ओटीपी, चाहे ओटीपी से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम होता है, तो उसके लिए आपको उस ओटीपी की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए आपको अपने पर्टिकुलर रीजनल सेंटर में कंसर्न करना पड़ेगा, ठीक है। तीसरे में बोला गया है कि जब आप अपने re-registration के लिए अप्लाई कीजिएगा तो जो कोर्सेस होते हैं उसको केयरफुली चूज़ कीजिएगा, वरना आपका सिक्स मंथ या एक साल भी लॉस हो सकता है, ठीक है। तो उसको अच्छे से कीजिएगा, बाद में वो प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होता है, ठीक है। अगले में बताया गया है कि आप जो है ओटीपी और जो आता है, जो पेमेंट करते हैं आप यूपीआई, भीम ऐप, इस सबसे भी पेमेंट कर सकते हैं और इंटरनेशनल स्टूडेंट जो है वो पेमेंट कर सकते हैं, जो उनको ऑप्शन अवेलेबल होगा। पर मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप अपने डेबिट कार्ड से ही पेमेंट कीजिएगा, नेट बैंकिंग का यूज़ मत कीजिएगा। मैंने ज़्यादातर देखा है कि यूपीआई और भीम से जो पेमेंट करते हैं और जितने भी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस आजकल बहुत सारे आ गए हैं, उनसे जो अप्लाई करते हैं तो आपको पेमेंट से रिलेटेड इशू आ जाना, आ जाता है, तो आपको फिर ईमेल करना पड़ता है, वो बहुत दिन बाद रिजॉल्व होता है, तब तक आपका बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है यही सब में, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, आप अपने डेबिट कार्ड से ही पेमेंट कीजिएगा, ठीक है। चौथे पॉइंट में बताया गया है please do not wait for the last, मतलब वही बोला गया है कि आप लास्ट डेट सबमिशन तक इंतजार मत कीजिएगा, पर अभी आप इस फॉर्म को मत भरिए, ठीक है, दिसंबर दस के बाद ही भरिएगा, ठीक। पांचों पॉइंट में बताया गया है कि अगर आप पेमेंट कर देते हैं और आपका स्टेटस अपडेट नहीं होता है तो आप सेकंड पेमेंट मत कीजिएगा, कुछ दिन रुक जाइएगा, वो स्टेटस पेंडिंग होता है, वो बाद में अपडेट हो जाता है। सेवेंथ पॉइंट में यही बताया गया है कि आप उसी अपने डेबिट कार्ड से ही पेमेंट कीजिएगा। ऐसा होता है कि बहुत सारे बच्चे कैफ़े से के थ्रू पेमेंट करते हैं तो वो अपना डेबिट कार्ड दे देते हैं, तो जो पैसा होता है वो उसी में सबमिट हो जाता है। यही बताया गया सिक्स और सेवेंथ पॉइंट में, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है कि जो पाँच दिसंबर है उसके बाद से यहाँ पे एमपी और बैंकिंग एंड फाइनेंस और यहाँ पे एमसीए के लिए स्टार्ट हो जाएगा। अभी इन तीन कोर्सेज के लिए re-registration स्टार्ट नहीं हुआ है। किसके लिए? एमपी, ठीक है, एमपीबी और एमसीए के लिए। तो इनका भी स्टार्ट नहीं हुआ। इनका कब से स्टार्ट होगा? पाँच दिसंबर से। तो चलिए हम अगले और इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ ले चलते हैं। दिसंबर 2020 एग्जाम फॉर्म बच्चों को फिल करने में बहुत दिक्कत आ रहा है, क्योंकि अब दिसंबर पंद्रह आने वाला है, क्योंकि दिसंबर 2020 एग्जाम फॉर्म का लास्ट डेट दिसंबर पंद्रह है। तो आपको रजिस्टर ऑनलाइन पे आना पड़ेगा, यहाँ पर आपको टर्म एंड पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। देखिए ये दिसंबर 2020 का इंस्ट्रक्शंस पेज है, ठीक है। आप यहाँ पे क्रॉल कीजिए, क्रॉल कीजिए और यहाँ पे दिसंबर का जो है डिक्लेरेशन का जो है दिसंबर 2020 का फॉर्म यहाँ पे टिक कीजिएगा, यहाँ पे प्रोसीड टू फिल पे क्लिक कीजिएगा तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे अपना प्रोग्राम कोड, इनरोलमेंट नंबर और रीजनल सेंटर सेलेक्ट कीजिएगा और सबमिट कीजिएगा तो आपको अपना यहाँ पर फॉर्म देखने के लिए मिल जाएगा। तो हम इस पर इसलिए वीडियो बना रहे हैं क्योंकि हमें बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर ने हमें कमेंट किया था कि उनको दिसंबर 2020 का पेपर फिल करने में बहुत दिक्कत आ रही है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऊषा ऊषा करके है, इन्होंने बोला बैक पेपर कैसे भरें। देखिए यहाँ पे आगे देखिए, यहाँ पे ये भी एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, इन, इनको भी दिसंबर के बैक प्रॉब्लम पेपर से प्रॉब्लम हो रहा है, उसको कैसे फिल करने में। देखिए यहाँ पे भी एक आदर्श कुमार के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे सब्सक्राइबर है उनको दिक्कत हो रहा है, तो इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। देखिए आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपने जून 2020 में जो फॉर्म के लिए अप्लाई किया था वो यहाँ पर आपको उसका सब कोर्स कोड दिखेगा। तो ignou में ये हो, हो गया है कि आप जो इस बार अप्लाई कीजिएगा तो अगर आपको खाली जून वाला ही पेपर फिल करना है, कोई एडिशनल पेपर फिल नहीं करना है, तो यहाँ पे जो do you want to add more का ऑप्शन का ऑप्शन है उसमें नो सिलेक्ट करके, ठीक है, और सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपका पेमेंट हो जाएगा और आपका कोई भी पैसा नहीं कटेगा और आपका फॉर्म फिल हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको कोई कोर्सेज ऐड करना है तो do you want to add more का कोर्सेज का जो ऑप्शन है उसमें यस सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ से अपना कोई भी नया कोर्स जो जून 2020 में आपने फिल नहीं किया था उसको ऐड कीजिएगा और अपना फॉर्म फिल कर लीजिएगा। यहाँ पे आप सिलेक्ट करके सबमिट कर दीजिएगा तो आपका फॉर्म फिल हो जाएगा, ठीक है। बेसिकली आज हम इस वीडियो में यही बताना चाहते थे कि ignou ने जनवरी 2021 के लिए re-registration स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। इस वीडियो को अगर आपको शेयर करना है तो उन स्टूडेंट को शेयर कीजिए जिनको re-registration का बारे में नॉलेज नहीं है। इस वीडियो के रिगार्डिंग यहाँ पे कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट कीजिए। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Till then bye bye.